हेलोँ फ्रेंट्स ! आपका में चैनल को सब्सक्राइब कर देद और निकी दिय नौ ट्सक्राइब को कर देज परिंप्र आपको मेरी वीडियो की नौस्केशन मिलती रहे और आप मेरी वीडियोज देखते रहे So friends, आजम आपकी topic कराऊंगा जिसका नाम है Anti-Markomunikov Rule Friends, आजम एंटी-Markomunikov Rule को डिसकस किया था So friends, आजम एंटी-Markomunikov Rule को डिसकस करेंगे और मैं आपको एक बात बता दू Anti-Markomunikov Rule हमारा Ultra-Markomunikov Rule का Just Opposite है ठीक है friends, और आपको पता होना चाहिए Anti-Markomunikov Rule को पैरुकसाइड इटेक्ट भी बोलते हैं और खराश इटेक्ट भी बोलते हैं कईबर एक्जाम में यह आ जाता है कि explain खराश इटेक्ट तो आपको confused नहीं होना है हाँ पर आपको Anti-Markomunikov Rule को पैरुकसाइड इटेक्ट भी बोलते हैं और खराश इटेक्ट भी बोलते हैं फ्रेंड अब हम समझते हैं Anti-Markomunikov Rule है क्या तो मैं आपको उता दू फ्रेंड Anti-Markomunikov Rule भी हमारे एक एडिशन रियक्ट भी बोलते हैं मैं लिखेता हूं लोग ठीके सेंड Anti-Markomunikov Rule हमारा एडिशन रियक्ट भी बोलते हैं अब फिर आपको इक बात हमेशा ध्यान रखनी है Anti-Markomunikov को जो रियक्ट होता है हमेशा पैरोक्साइड की प्रेजिंस में होता है Anti-Markomunikov को जो रियक्ट होता है हमेशा हमारा पैरोक्साइड की प्रेजिंस में होता है आपको इबात ध्यान रखनी है जो मैंने आपको समझाया उसे मैंने वर्ट में लिख दिया है इट अलवेज अकर्ज इन दे फ्रेजंस ओफ पैरोकसाइड तो आपको बात ज्यान हंचेत नहीं हमेशा तो फ्रेंट्स अब हम समझते हैं कि अंटी माकोनिक वरूल ने क्या कहा था क्या उसकी स्टेट्मेंट थी तो मैं आपको जादो फ्रेंट्स अंटी माकोनिक वरूल ने ये कहा था कि अगर हम अंसिमेट्रिकल अलकीन को एच बियार की साथ रियाक कराएंगे पैरोकसाइड की प्रेंट्स में तो जो हमारा पॉस्टी पार्ट होगा वो हमारा उस डवल बॉनिक कावन पे जाएगा जिसके पास सबसे कम हर्जन है और नेग्टिव पार्ट उस कावन पे जाएगा जिसके पास सबसे जादा हर्जन है एक बार मैं दुबार रिपीट करता हूँ एंटी माकोनिको रूल ने ये कहा था कि अगर हम अंसिमेट्रिकल अलकीन को की कावन पे जाएगा जिसके पास सबसे कम हर्जन है और नेग्टिव पार्ट उस कावन पे जाएगा जिसके पास सबसे जादा हर्जन है ठीक है अब में इसे लिखता हूँ आपको प्लियर हो जाएगा झाल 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 झाल